नमस्कार दोस्तों, मैं मिनाक्षे रूंतिकर योगाइट होम में आप सभी का स्वागत करती हूँ आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कुछ ऐसी हस्त योग मुद्राये जो माईगरेन की समस्या में बहुत ही लाबदायक साबित हुई है लेकिन उससे पहले मैं आपको याद दिला दू अगर आपने हमारे चैनल योगाइट होम सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस वीडियो के बाद अवश्य सब्सक्राइब करें हस्त योग मुद्रा करने के लिए सबसे पहले आप सुखासन, पदमासन या वजरासन में बैठ जाए यह मुद्रा आप खड़े होकर या कुर्सी पर बैठ कर भी कर सकते हैं लेकिन अगर आप यह मुद्रा बैठ कर करें तो ज्यादा अच्छा होगा सुखा या शाम की समय यह मुद्रा आप करें तो बैठ होगा तो आई यह शुरू करते हैं पहली मुद्रा पान मुद्रा से पान मुद्रा बनाने के लिए आपको दोनों हाथ के अंगुठों को आपस में इस तरह मिलाना है एवं तरजनी उंगली को भी मिलाना है ध्यान रहें बाकी की तीन उंगलिया दूर दूर रहेंगी एवं सीधे रहेंगी अब आपको हथे लिखा रुख नीचे जमीन की और करना है यह मुद्रा आपको रोजाना 15 से 20 मिनिट तक करना है अब चलते हैं दूसरी मुद्रा आकाश मुद्रा की और आकाश मुद्रा बनाने के लिए आपको अमगुठा एवं मध्यमा उंगली को आपस में इस तरह से मिलाना है ध्यान रहें बाकी की तीन उंगलिया सीधी रहेंगी अब आपको दोनों हातों से आकाश मुद्रा बनाकर इसे गुठने पर रखना है कमर सीधी, आखे बन, पूरा ध्यान, श्वास प्रश्वास पर केंद्रित करना है यह मुद्रा आपको रोजाना 10 से 15 मिनिट तक करना है अब चलते हैं तीसरी मुद्रा, अपानवायू मुद्रा की और अपानवायू मुद्रा बनाने के लिए आपको अनामी का उंगली यानि रिंग फिंगर और मध्यमा उंगली को अंगुठे से इस तरह मिलाना है एवं तरजनी उंगली को अंगोठे के निचले हिस्से पर रखना है अब आपको दोनों हातों से यह मुद्रा बनानी है एवं गुठनों पर स्थापित करनी है आखी बन, पूरा ध्यान, श्वास प्रश्वास पर यह मुद्रा आपको रोजाना 15-20 मिनिट तक करना है अब चलते हैं चौथी मुद्रा, प्राण मुद्रा की और प्राण मुद्रा बनाने के लिए आपको अनामिका उंगली याने रिंग फिंगर और छोटी उंगले को अंगोठे से इस तरह मिलाना है ध्यान रहे, बाकी की दो उंगलिया सीधे रहेगी अब आपको दोनों हातों से यह मुद्रा बनानी है, एवं दोर हातों को गुढ़ने पर रखना है आखे बन करेंगे, पूरा ध्यान, श्वास प्रश्वास पर यह मुद्रा आपको रोजाना 15 से 20 मिनिट तक करना है आए चलते हैं पाचवी एवं आखरी मुद्रा ग्यान मुद्रा की और ग्यान मुद्रा बनाने के लिए आपको तरजनी उंगली को अंगोठे से इस तरह मिलाना है ध्यान रहे, बाकी की तीन उंगली आप दूर दूर एवं सीधी रहेगी आपको दोना हातों से यह मुद्रा बनाना है, एवं दोना हातों को गुटने पर रखना है आखे बंद रहेगी एवं पूरा ध्यान श्वास प्रश्वास पर और आप ओमकार का उच्चारण भी कर सकते हैं यह मुद्रा आपको रोजाना 20 से 25 मिनिट तक करना है आपको हमारा आज का वीडियो कैसा लगा? हमें जरूर बताए अगर आपके मन में कोई शंका या सवाल है तो कमेंट बॉक्स के माध्यम से पूछ सकते हैं और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो सब्सक्राइब करें हमारा चैनल योगा एट होम और नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन प्रेस करना ना भूले